हेलो welcome back guys, स्वागत है आपका डिफेंस रिसर्च ऑफिशियल सब्सिडी for stock. So guys, इस वीडियो में आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं IRCTC, जो कि आज बहुत ज़बरदस्त रिटर्न दी है स्टॉक ने। आज इंट्राडे के अंदर पहली बार यहाँ पर आज स्टॉक ने 5000 के लेवल को टेस्ट किया और ना सिर्फ 5000 के लेवल को स्टॉक ने टेस्ट किया, एक नया हाई बनाया स्टॉक ने पाँच हज़ार पाँच सौ चौरानवे रुपये का, जो कि शायद ही किसी ने एक्सपेक्ट किया होगा जब ये स्टॉक ठीक आज से दो से तीन महीने पहले लगा लगभग दो हज़ार रुपये के आसपास ट्रेड किया करता था। तब शायद ही किसी ने इसको एक्सपेक्ट किया होगा कि ये स्टॉक जो है इतना ऊपर तक जाएगा। अगर हम बात करें इस स्टॉक की, ठीक तीन से चार महीने पहले ये स्टॉक 2000 से लेकर 2600 के आसपास ये स्टॉक ट्रेड किया करता था और उस वक्त शायद ही किसी को एक्सपेक्टेशन थी कि 4000 का लेवल या 5000 का लेवल कभी इस स्टॉक में आएगा। देखिए अभी हम देखें स्टॉक में तो आज इंट्राडे के अंदर स्टॉक ने बहुत ज़बरदस्त रिटर्न दी है। पाँच सौ रुपये पर शेयर का आज स्टॉक ने गेन दिया है। ओपन हुआ था पाँच हज़ार चार पर और उसके बाद हाई स्टॉक ने बनाया है पाँच हज़ार पाँच सौ चौरानवे, लो बनाया चार हज़ार नौ सौ नब्बे एंड इसके बाद इसका जो प्राइस अर्निंग रेशियो है वो इसका हो चुका है दो सौ पचानवे। तो स्टॉक का पी रेशियो दो सौ पचानवे हो चुका है, लेकिन इसके बाद भी स्टॉक जो है इतना लगातार दौड़े जा रहा है, तो इसके पीछे कारण क्या है इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए कोई डीमैट नहीं है तो आप UpStox जैसे बड़े प्लेटफॉर्म पर या फिर Angel Broking जैसे बड़े प्लेटफॉर्म पर डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पर आपका ब्रोकरेज भी ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीजों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक और आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका डीमैट अकाउंट ओपन हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
तो ये हम आ चुके हैं इसके IPO के ऊपर। सबसे पहले आपको याद होगा जब इसका IPO आया था ठीक 2019 के अंदर, सितंबर अक्टूबर का महीना था, तब इस स्टॉक का जो IPO आया था इसका प्राइस जो डिसाइड किया गया था वो यहाँ पर जो इसका प्राइस था सिर्फ और सिर्फ तीन सौ बीस रुपये शेयर का प्राइस था जो कि इसका डिसाइड किया गया था। और बाद में यहाँ पर जो है कंपनी की तरफ से स्टेटमेंट भी आई थी, जब इसका जो प्राइस था उन्नीस सौ के आसपास चला गया था, तब यहाँ पर कंपनी की तरफ से स्टेटमेंट भी आई थी कि जिन्होंने भी इसका प्राइस जो निकाला था, जो भी वैल्यूएशन करने वाले थे, जो भी इसका ऑडिट करने वाले थे, उन्होंने इसका अंडर वैल्यूड जो स्टॉक है इसका वैल्यूएशन किया गया, यानी कि उनकी तरफ से इस स्टॉक का जो वैल्यूएशन है मार्केट के अकॉर्डिंग वो अंडर किया वेटेड किया गया। एंड इसके बाद काफ़ी ज़्यादा गुस्सा भी हुई थी कंपनी जो है यहाँ पर जब इसका प्राइस जो है इस तरीके से उन्नीस सौ चला गया था, तीन सौ बीस पर जो इसका प्राइस आया था स्टॉक आज जो है चौवन सौ के पार स्टॉक क्लोज हुआ है, यानी कि यहाँ पर अट्ठारह गुना स्टॉक जो है हो चुका है, अठारह एटीन टाइम्स हो चुका है, यानी अट्ठारह सौ परसेंटेज की स्टॉक ने अभी तक देखा जाए तो पिछले जब से ये लिस्ट हुआ है करीब यहाँ से दो साल स्टॉक के अंदर हो चुका है, दो हज़ार इक्कीस चल रहा है, तो लगभग दो साल के अंदर अठारह सौ परसेंटेज की रिटर्न शायद ही किसी स्टॉक ने दी होगी। अब ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है because stock अगर हम देखें तो यहाँ पर इसकी खासियत क्या है कि स्टॉक मोनोपोली इसकी मार्केट के अंदर मोनोपोली है। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो इसका बिजनेस किस किस में आता है, ट्रैवल एंड टूरिज्म के अंदर कंपनी ऑपरेट करती है। पैकेज ड्रिंकिंग वाटर का इसका एकमात्र इसके पास क्या है, मोनोपोली है रेलवे के अंदर इसकी, कि जो भी पैकेज जो पैक्ड ड्रिंकिंग वाटर मिलता है, आपने भी कभी ना कभी सफ़र ज़रूर किया होगा और आपने पानी भी डेफिनेटली पिया ही होगा वाटर, तो वहाँ पर आपको जो पैक वाटर मिलता है वो किसकी तरफ से मिलता है, IRCTC की तरफ से। इसको पूरी मोनोपोली है सरकार की तरफ से। कैटरिंग की सर्विस, इंटरनेटिंग सर्विस एंड इसके अलावा हॉस्पिटलिटी हॉस्पिटैलिटी सर्विस हो गया। और अब तो ये इसका ये तो ये पुराना वाला बिजनेस का अपडेटेड नहीं है यहाँ पर। अभी रिसेंटली कंपनी ने बस की टिकटिंग भी स्टार्ट की है, तो ओवरऑल इसकी मार्केट के अंदर काफ़ी अच्छी मोनोपोली है, कंपनी की स्ट्रेंथ जो है बहुत ज़बरदस्त है। और अभी यहाँ से हम देखें तो स्टॉक जो है अभी इस रैली के पीछे आज का सबसे बड़ा कारण क्या है, फर्स्ट कारण आज ये है कि ये स्टॉक एफ एन ओ के अंदर जो बैन था, बैन हुआ था, कल तक ये बैन था, कल तारीख थी तेरह अक्टूबर, तो तेरह अक्टूबर तक ये था एफ एन ओ के अंदर बैन। और जैसे ही ये स्टॉक बैन के अंदर चला गया था उसके बाद स्टॉक तीन से चार दिन वहाँ पर रहा, उसके बाद इसके अंदर थोड़ा सा ठंडा ट्रेड हुआ तीन से चार दिन इसके बाद। एंड अब जैसे ही आज फोर्टीन अक्टूबर को एफ एन ओ बैन में से ये स्टॉक बाहर आता है, वैसे ही स्टॉक के अंदर भयंकर तेजी आती है। तो सबसे पहला कारण स्टॉक के पीछे भागने का सबसे बड़ा कारण ये है कि एफ एन ओ बैन से स्टॉक बाहर आया और जैसे ही बाहर आया सभी के सभी जितने भी बड़े इन्वेस्टर्स थे सभी के सभी इसके अंदर जंप कर गए और स्टॉक जो है देखते ही देखते ओपन होते के साथ ही यहाँ पर इंट्राडे में स्टॉक लगातार दौड़ लगातार चला गया। और सेकंड इसके अंदर जो दौड़ आई थी आज वो आई थी करीब एक बजे के आसपास। तो देखिए अभी यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर ये इसके आप, आपके सामने फंडामेंटल है स्टॉक के। फंडामेंटल के हिसाब से भी देखा जाए तो स्टॉक ये अभी कल का प्राइस है उसके अकॉर्डिंग जो इसकी मार्केट कैपिटल है सेवेंटी एट थाउजेंड के आसपास है। तो अगर इसको आज के प्राइस से हम देखें तो अस्सी हज़ार करोड़ से ज़्यादा की इसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन हो चुकी है। और अभी यहाँ पर इसका जो प्राइस अर्निंग है टू नाइन्टी फाइव के आसपास हो चुका है, जबकि इंडस्ट्री का प्राइस अर्निंग कितना है टू नाइन्टी फाइव है। ऐसा इसलिए है बिकॉज कंपनी एकमात्र अकेली इस इंडस्ट्री के अंदर क्या कर रही है, ऑपरेट कर रही है, लिस्टेड कंपनी है, इसीलिए जो भी इस कंपनी का प्राइस अर्निंग रेशो होता है वो इसका अपना भी होता है। और हमने ऐसे बहुत सारी कंपनीज भी देखी हैं जो कि इस वक्त 2000 के प्राइस अर्निंग के ऊपर भी ट्रेड कर रही हैं और सक्सेसफुली अभी भी उनके अंदर रैली चालू है। तो ऐसा नहीं है कि ये स्टॉक दो सौ पचानवे के पी के ऊपर आ चुका है तो बहुत ज़्यादा महंगा है। अगर ये 2000 के पी के ऊपर भी ट्रेड करे तब भी इस स्टॉक में ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, बिकॉज कंपनी मोनोपोली बिजनेस रखती है, मार्केट के अंदर इसका कोई कॉम्पिटिटर दूर दूर तक नजर नहीं आता और ना ही शायद आने वाले कई सालों तक आपको देखने के लिए मिलेगा। तो देखिए यहाँ पर अगर हम इसके देखें तो डेट जीरो डेट कंपनी है, कंपनी के पास कोई कर्जा नहीं है, प्रमोटर्स होल्डिंग इसके अंदर काफ़ी अच्छी है। और अभी इसके अंदर जो क्वार्टर गया है, अभी इसके लास्ट क्वार्टर जून तक के इसके नंबर्स अपडेटेड है। और अभी जो सितंबर क्वार्टर है इसके अंदर सितंबर क्वार्टर में कंपनी की जो सेल है वो यहाँ पर बढ़कर के आने वाली है, बिकॉज टिकटिंग की जो सर्विस है वो पिछले अगर हम देखें जुलाई अगस्त सितंबर में वहाँ पर जो नंबर्स है वो बढ़कर के आने वाले हैं, बिकॉज जो टिकटिंग है वो दबा करके की गई है। और अभी यहाँ पर कंपनी के जो लास्ट क्वार्टर के नंबर थे वो भी काफ़ी अच्छे थे और इस क्वार्टर के भी नंबर कंपनी के काफ़ी अच्छे आने की उम्मीद है। शेयर होल्डिंग पैटर्न पर अगर हम नज़र डालें तो यहाँ पर एफ I S ने थोड़ी सी यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग की है, जैसे कि हमने लास्ट न्यूज़ देखी थी एक हफ्ते पहले कि इसके अंदर एफ I S ने ऑलरेडी काफ़ी अच्छी रिटर्न जनरेट कर ली है, इसीलिए उन्होंने थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पर की है। और डी I S ने भी इसके अंदर प्रॉफिट बुकिंग दबा करके की है।
तो लास्ट क्वार्टर के अंदर अगर हम देखें सितंबर 30 तक, तो सितंबर इसमें सितंबर क्वार्टर में एफ I S ने और डी I S ने प्रॉफिट बुकिंग दबा करके की है। और जैसे कि मैंने आपसे पहले भी कई बार समझाया है कि ज़रूरी नहीं है कि एफ I S के अंदर और डी I S के अंदर अगर उनका शेयर गिरता है, यानी कि उनका यहाँ से जो पार्टिसिपेशन है वो कम होता है, तो इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि शेयर जो है अब बुलिश की जगह बेयरिश मोड में जाने वाला है। कई बार उनका डिसीजन भी जो है गलत साबित हो जाता है, because इस वक्त मार्केट के अंदर जो रैली है वो एक ऐसी रैली है जो सभी का एक्सपेक्टेशन के विपरीत इस वक्त चल रही है। अट्ठारह हज़ार के तोड़ते हुए निफ्टी आज अठारह हज़ार तीन सौ पचास तक भी चली गई, जो शायद ही किसी ने एक्सपेक्ट किया होगा। बड़े से बड़े मार्केट के दिग्गज इन्वेस्टर जो हैं उन्होंने भी ऐसा कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था अपनी लाइफ के अंदर कि कोरोना वायरस के बाद निफ्टी कभी अठारह हज़ार को देखने को मिलेगा। अब देखिए सबसे बड़ा कारण क्या है कि आज ये इतना भागा है शेयर। अगर हम यहाँ से आते हैं, यह आपके सामने मनी मिंट की साइट है और इसके ऊपर यहाँ पर भी बताया गया है कि आज शेयर इसका क्यों दौड़ा है पाँच हज़ार के लेवल पर। अब शेयर के पीछे दौड़ने के पीछे एक नहीं तीन से चार कारण है और इसके अलावा बहुत सारे कारण है। कंपनी का बिजनेस का एक्सपेंशन हो गया, कंपनी एफ एन ओ बैन से बाहर आई है और साथ में यहाँ पर जो बताया गया है, अपडेट जो आया है इसके अंदर ये बताया गया है कि सितंबर की क्वार्टर में, सितंबर क्वार्टर में इनकी जो टिकटिंग की सर्विस है उसके अंदर बढ़कर के नंबर आने वाले हैं। बिकॉज यहाँ पर जो टिकट है, ऑनलाइन टिकट बुकिंग है, उस इनका जो मोनोपोली जिसके अंदर बिजनेस है वहाँ पर इस जू, जुलाई से लेकर के सितंबर क्वार्टर में इनके जो ट्रेन टिकट बुकिंग है उसमें बढ़ोतरी देखी गई है और जिसका इम्पैक्ट हमें सितंबर क्वार्टर में देखने को मिलेगा। सो, अभी यहाँ पर जितने भी अब अगर हम देखें तो जितने भी एक्सपर्ट हैं मार्केट के अंदर उन सभी का जो अब जो टारगेट निकल करके आ रहा है, किसी का हम देखें तो पचपन सौ का टारगेट निकल करके आ रहा है और किसी का टारगेट जो है अट्ठावन सौ का निकल करके आ रहा है। तो अट्ठावन सौ से लेकर के पचपन सौ का टारगेट जो ऑलरेडी आ रहा है और अभी यहाँ से इस शेयर में हम देखें तो आज जिस हिसाब से दौड़ा है उस हिसाब से इसका जो टारगेट है वो सिक्स थाउजेंड प्लस भी चला जाए स्प्लिट से पहले, तब भी कोई बहुत बड़ी हैरानी नहीं होने वाली। और जैसे कि आपको रिसेंटली हमारे लगभग एक हफ्ते पहले जो वीडियो आई थी उसके अंदर हमने आपको बताया था कि इसका जो टारगेट है फाइव थाउजेंड रुपीज़ का है और एक बार नहीं दो बार आपको वीडियो के अंदर हमने रिमाइंड कराया था। फर्स्ट वीडियो है ये वाली आपके सामने जिसके अंदर आपको IRCTC का टारगेट फाइव थाउजेंड का दिया गया था। एंड इसके अलावा सेकंड जो वीडियो है जिसके अंदर IRCTC का टारगेट आपको यहाँ पर ठीक एक हफ्ते पहले वाली वीडियो के अंदर हमने आपको दिया था, ये है IRCTC का टारगेट फाइव थाउजेंड रुपीज़ का। और आपसे बोला था कि स्प्लिट से होने से पहले स्टॉक फाइव थाउजेंड तक जा सकता है और ये अब इस फाइव थाउजेंड के लेवल के ऊपर जब स्टॉक निकला है ये हमारे भी एक्सपेक्टेशन के बाहर है। तो हमने जितना एक्सपेक्ट किया था फाइव थाउजेंड का रेजिस्टेंस बहुत बड़ा रेजिस्टेंस था, जैसे कि हमने देखा भी था एफ एन ओ बैन में भी स्टॉक जा चुका था, लेकिन अब जिस तरीके से स्टॉक एफ एन ओ बैन से बाहर आया है, अब यहाँ से इसके कुछ नए टारगेट निकल करके आ रहे हैं। अगर इस चार्ट को सबसे पहले हम कन्वर्ट करते हैं यहाँ से वीकली चार्ट के अंदर, तो वीकली चार्ट में आप देखिए स्टॉक जब यहाँ पर मार्केट में इसका IPO आया था, IPO आने के बाद स्टॉक जो है लगभग लगभग उन्नीस सौ प्लस तक गया था और उन्नीस सौ प्लस जाने के बाद स्टॉक के अंदर गिरावट आई और ये था सत्ताईस मार्च की डेट। सत्ताईस मार्च को स्टॉक ने जो लो बनाया था करीब सात सौ रुपये के आसपास का लो बनाया था, सात सौ तिरसठ सात सौ के आसपास का लो बनाया था स्टॉक ने।
और उसके बाद स्टॉक जो है धीरे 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 काफ़ी लंबे टाइम तक कंसोलिडेशन जोन में रहा। फिर उसने 2000 के लेवल को टेस्ट किया आ, मार्च इसी महीने इसी साल के मार्च के अंदर। फिर स्टॉक ने धीरे धीरे जो रैली पकड़ी उसको फिर शायद सभी ने मिस किया होगा। मैक्सिमम लोगों ने इस रैली को मिस किया है। जिन लोगों ने भी 2600 के लेवल के बाहर इस स्टॉक को परचेस करना बंद किया था उन लोगों ने यहाँ पर बहुत बड़ी गलती की है। इवन 4000 के लेवल पर भी जिन लोगों ने इस स्टॉक को मिस किया उन लोगों ने भी यहाँ पर बहुत बड़ी गलती की है। अब यहाँ पर सवाल ये आता है कि चौवन सौ के लेवल पर आ चुका है तो क्या यहाँ पर परचेस करना सही रहेगा या क्या यहाँ से हम लोग इसको अवॉइड कर सकते हैं? कहीं ऐसा ना हो जिस तरीके से हमने छब्बीस सौ की रैली को मिस किया, चार हज़ार के बाद की रैली को मिस किया, कहीं इस बार भी हम यहाँ से कोई रैली मिस ना कर जाएँ। देखिए सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ से इसको वापस डेली चार्ट में कन्वर्ट करें तो यहाँ से हम लोग देखते हैं इसके टेक्निकल इंडिकेटर्स में ये है आपके सामने आरएसआई। आरएसआई अभी फिलहाल जो है ओवरबॉट जोन की तरफ जा चुका है, 80 प्लस जा चुका है। 80 प्लस का मतलब ये होता है कि अब यहाँ से इसके अंदर ओवरबॉट जोन हो चुका है। और उसके बाद ये है आपका स्टॉकास्टिक, तो ये भी 85 के जोन में जा चुका है। यानी कि टेक्निकल इंडिकेटर्स यहाँ से इंडिकेशन ये देते हैं कि अब ये स्टॉक हाईली रिस्की स्टॉक हो चुका है। एमएसीडी देखिए यहाँ से बिल्कुल ये ओवरबॉट जोन में जा चुका है। एंड इसके अलावा एडीएक्स की अगर हम बात करें, एडीएक्स का जो कर्वेचर है वो भी 60 के ऊपर है, 60 के ऊपर है। इसका मतलब ये है कि ये भी यहाँ से ओवरबॉट जोन का सजेशन देता है। बट यहाँ पर जो वॉल्यूम के साथ, इस वॉल्यूम के साथ जो ब्रेकआउट आया है, जब ऐसा कभी होता है किसी स्टॉक के अंदर कि उसके अंदर वॉल्यूम के साथ लगातार ब्रेकआउट ब्रेकआउट आता है, तो ऐसे में टेक्निकल इंडिकेटर्स जो है मैक्सिमम टाइम जो है फेल हो जाते हैं। तो ऐसे में करना क्या है, देखिए अभी स्टॉक यहाँ पर चौवन पॉइंट चौवन सौ तिरसठ पर स्टॉक क्लोज हुआ है, पाँच हज़ार चार सौ तिरसठ पर स्टॉक क्लोज हुआ है। Number of buyers after market में एक सौ इक्यासी है, जो लगभग दस हज़ार एक सौ पंद्रह शेयर्स खरीदने के लिए तैयार है। तो आफ्टर मार्केट ऑर्डर भी ठीक है, इसके अंदर बहुत ज़्यादा वीक नहीं है, दस परसेंट आज दौड़ा है। अभी यहाँ से इसको जो टारगेट नेक्स्ट निकल करके आता है, फर्स्ट टारगेट स्टॉक का जो आपको मंडे को देखने के लिए मिल जाएगा, फर्स्ट टारगेट इसका है फाइव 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 फाइव। ये इसलिए आपको दिया गया है ताकि इजीली आपको याद रह सके। उसके बाद जो नेक्स्ट टारगेट स्टॉक का है वो है अट्ठावन सौ प्लस का। एंड इसके बाद स्टॉक अट्ठावन सौ प्लस की तरफ निकलता है तो नेक्स्ट टारगेट आपको स्टॉक छः हज़ार दो सौ पचास तक का आपको दिखा जाएगा। और ये टारगेट इसका स्प्लिट होने से पहले तक आते हैं तो ठीक है, उसके बाद स्टॉक में ये जो आप जस्ट वैसे भी हम लोगों को मालूम है कि अगर स्टॉक 6000 के आसपास भी स्प्लिट होता है तो यहाँ पर स्टॉक जो है पाँच हिस्से में तोड़ दिया जाएगा, यानी बारह सौ का एक शेयर हो जाएगा। तो ऐसे में फिर स्टॉक जो है छः हज़ार दो सौ पचास नहीं जा पाएगा। तो इसका जो टारगेट हमारी तरफ से निकल करके आता है वो सिक्स थाउजेंड प्लस के हैं। ऐसा पूरा एक्सपेक्टेशन है कि छः हज़ार के लेवल के ऊपर ये स्टॉक जो है स्प्लिट होना चाहिए, और ऐसा होता है तो इसका जो प्राइस है वो बारह सौ हो जाएगा। और बारह सौ होता है तो स्टॉक जो है ज़्यादा से ज़्यादा एक दो साल में फिर जो है स्टॉक दो से तीन गुना हो जाएगा, यानी कि स्टॉक छत्तीस सौ से लेकर के फिर वापस जो है स्टॉक चार हज़ार के बीच में ट्रेड करता हुआ नजर आएगा दो साल के अंदर। और ऐसा होता है तो उसको आप फाइव से मल्टीप्लाई कर दीजिए, यानी इसका जो शेयर का प्राइस है आने वाले दो दो से तीन साल के अंदर इसका प्राइस आपको बीस हज़ार के लेवल पर देखने के लिए मिलेगा। और बीस हज़ार का लेवल का मतलब ये है कि अभी स्टॉक स्प्लिट होने के बाद साढ़े तीन हज़ार से लेकर के चार हज़ार के बीच में जाना चाहिए, और जिसकी कन्विक्शन बहुत ज़्यादा हाई है कि आने वाले दो से तीन साल के अंदर स्टॉक स्प्लिट होने के बाद साढ़े तीन हज़ार से लेकर के चार हज़ार के लेवल में वापस आपको ट्रेड करता हुआ नजर आएगा। जिस तरीके से डिक्सॉन जो है रिसेंटली ब्रेक हुआ था स्टॉक, एंड अभी स्टॉक डिक्सॉन भी काफ़ी ज़्यादा दौड़ चुका है, वो भी स्टॉक वापस आ, फिर से बीस हज़ार के लेवल को एक बार फिर टेस्ट कर जाएगा, ऐसा लग रहा है। तो अभी इस स्टॉक के अंदर भी हमारी जो कन्विक्शन है आने वाले दो से तीन साल के लिए वो ट्वेंटी थाउजेंड के टारगेट के लिए, बट अभी फिलहाल हम लोग इसके अंदर सिक्स थाउजेंड के टारगेट के लिए प्ले कर सकते हैं। लेकिन स्टॉप लॉस यहाँ से आप लोग इसके अंदर जो फॉलो करने वाले हैं बावन हज़ार दो सौ पचास का स्टॉप लॉस है, जिसको आपको किसी भी कंडीशन में मिस नहीं करना, अदरवाइज आप लोग बहुत ज़्यादा लॉस में फंस सकते हैं। सो गाइस ये है आपके लिए क्विक अपडेट। इसके बाद आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट साथ। तब तक thank you so much for listening, have a nice day.